पीछे देखो पीछे कौन कौन है इस लिष्ट में और ये कैसे रातो रात ऐसे वाइरल हो गए है योहानी मानिके मागे हिते ये गाना साल 2022 का सबसे ट्रेंडिंग गाने में से एक है ये गाने का मतलब जो भी हो लेकिन ये सुनने में काफी माज़ेदर था ये गाना 17 औगाश्ट साल 2021 को पार्वमिस्रा नाम की एक यूट्यूब चैनल पर अपलोट किया गया था लगवग 10 करोर से भी ज़्यादा लोग ये गाने को देख चुका है ये गाना यहानी और पार्वमिस्रा दोनों ने मिल कर गाया था हलाकि ये गाना साल 2021 में अपलोट किया गया था लेकिन साल 2022 में ये गाना काफी वाइरल हो गया था और सिर्फ एक गाना गाकार यूँहानी काफी फिमास हो गए स्री लंका के रहने बाले यूँहानी 29 साल की है और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस गाने को सिंग्ली लेंग्वेज में गाया गया है तो इंडिया की ज़दातर लोगों को इस लेंग्वेज का पाता ही नहीं है दूसरे नमबर फर हैं फूबन बद्यकार सबसे भाइरल गाने की लिष्ट में कच्चे वदम तो होना ही चाहिए जैसा कि आप जानते हैं फूबन बद्यकार ओष्ट बेंगल की विर्भूं जिले की एक विहत गरिप परिवर से हैं वे गाओं में गाना गता था और कच्चा वदम बेचता था एक दिन एक सक्स ने उसका वीडियो वाना कर सोशाल मीडिया पर अपलोड कर दित और फिर जो हुआ उसे वाताने की जरुरत नहीं है और सबसे हैरनी की बात तो ये है कि ये गाना इतना पॉपुलर हुआ कि काई लोग इस पार सोट्स वीडियो वाना कर ही फेमास हो गए जिसकी बाएशा से वड़े वड़े यूट्यूब वार्स उन्हें मिलने के लिए लाइन लगाते थी काई लोगों ने उन्हें पैसा भी दिया जिसकी बाएशा से ये आज एक आच्छी जिन्दगी जी रहे है बिज में तो ये भी सुनने में आये था कि भूबन कका यानि हमारे भूबन चाचा एक सेकंड हैंड गारी खरिपकर उससे एक्सिडेंट करके अपना प्रेयर दोड़बा लिया था लेकिन आज ये विल्कुल ठीक है और अच्छे है अभिलिपसा पांड़ा नमब तीन पर है इस सल की काफी फपुलर सिंगार अभिलिपसा पांड़ा सायद आप इनके नाम नहीं जानते होंगी लेकिन अपनी हर हर सम्भू इस गित को कम से कम एक बार सुना ही होगा ये गाने को केवल छे माहिने अपलोट किया गया था आपको ये जानका रहरनी होगी कि सिर्फ छे माहिने में ही इस गाने को सो मिलिपसा रातो रात स्टार वन गये हैं लेकिन इस गाने को लेकर एक कॉंट्रोवर्सी भी हुआ था क्योंकि ये गाना फार्मानी नाज नाम की एक सिंगर ने भी गाया था तो उनका दावा है कि वे इस गाने की आसली सिंगर है लेकिन दूसरी और अभिलिपसा का दवा है कि वे इस गाने की आसली सिंगर है लेकिन आप जानका रहरन हो जाएंगे कि वास्तब में इस गाने की आसली सिंगर उन में से कोई नहीं है क्योंकि ये गाने को एक वजन सिंगर ने वहुत सल पहले गाया था दोस्तों जो भी हो चाहे इसकी आसनी सिंगर कोई और है लेकिन अफिलिपसा का ये वर्सन लोगों को काफी फसंगाया महमद फैस इस सिंगर को अपनी रियालिटी सो में जरूर देखा होगा फैस का आवाज काफी वहतरिन है जब ये केवल 5 सल के थे तब से वे गाना गा रहे थे लेकिन सुपर स्टर सिंगर की सीजन 2 में उन्होंने काफी नाम कमाया जहां उनका पहला गाना खामोसिया बहुत वाइरल हुआ था हर कोई ये गाने को बार बार सुनना पसंद कर रहे थे उसके बाद उनका गाया हुआ बाते ये कविना चन्ना मेरिया कैसे हुआ किसरिया जैसे हाड एक गाना लोगों को काफी पसंद आया जिसकी वज़े से वे इस सोकी चैंपियन भी रह चुके हैं महम्मद फैस का जन्म 18 फर्वरी 2008 को जद्पुर राजस्तान में हुआ था वे आप सिर्फ 14 सल के ही हैं लेकिन इसकी आवाज सुनने में ये आपको पाता नहीं चलेगा महम्मद फैस इतने पपुलारिटी के बाद उनको काफी गाने की ओफर्स भी आए सोसाल मीडिया फार ये नाम काफी फापुलर है इसका आवाज सुनकर आप इनके फैन हो जाएंगी प्राजल विस्वास कोईष्ट विंडल के नदिया जीले से हैं ये वहाँ वेंगली फोक गाना गाता था जिसे बाउल कहा जाता है प्राजल ने जब सुपाश्टर सिंगर के मंज पर आकर आपनी जादूई आवाज से ये गाने को गाया तो ये गाना रातो रात वाइरल हो गए दोस्तों प्राजल अब अपने गाउंपर अपने परिवर के साथ हैं कुछ माही ने पहले प्राजल एक वेंगली फिल्म में गाना भी गा चुके हैं सुरुष्टी ताओडी नमबर साथ पर है इस वक्त की सबसे ट्रेंडिंग में चल रहे महीला रैफार सुरुष्टी ताओडी उन्होंने एक ही रैप गाका रातो रात वाइरल हो गए उन्हें इंडिया की फैहली महीला रैफार माना जाता है जो इतना पॉपुलर है उन्होंने सबसे पहले इस गाने को हसल 2.0 नामके एक रियालिटी सो में गाया था लेकिन आप उनका गाना हर सुसाल मीडिया प्लाटफॉम पर ट्रेंड कर रहा है और उस से भी जड़ा 10 लग से भी ज़्यादा लोक इस गाने पर लिप सिंकर चुके हैं सुष्टी आप सिर्फ 23 सल की हैं और यह महारास्ट में रहते हैं रिटो रीवा नमबर आट फर है रिटो रिवा दोस्तों रितो रिवा ये नाम 2022 में काफी चर्चे में रहा रितो रिवा अरुनचल प्रदेस से हैं और बर्तमान में ये सिर्थ 24 साल की ही है जिन्हें इंडियान आडल से निकल दिया गया था अगर आप सोसाल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं तो उव्मिर्ध है कि आपने उनका गाना ज़रूर सुना होगा लेकिन इतना आच्छा गाने के वाद भी उन्हें इंडियान आрьडल से वाहर कर दिया गया था लेकिन इसके फिछे एक दिल्चस्ट कहानी है असलमे वे इंडियान आडल में ओडिसन देने से पहली इंडियान आइडल को फर्जी बताते हुए एक मैसेज की थी बाद में इंडियान आइडल के जाजों ने इस मैसेज को देख लिया साइध एही वज़ा है कि उन्हें इंडियान आइडल से वाहर कर दिया गया है दोस्तों जो भी हो उनका खुबसरत आवाज हमेसे लोगों को याद रहेगा तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मिलेंगे आगले किसी नए वीडियो के साथ